मंगलम पंचपरमेष्टि मंगलम तीर्थंकरम मंगलम विश्वजिन्धर्मं मंगलम वीरशासनम मंगलम वीरशासनम। वंदित्व सव्वसिद्धे ध्रुवमचलमनोभवं गतिं पत्ते वोक्षामि समय पाहुड मृणमो सुदके बलिभरितम। समयसार परम मांगलिक ग्रंथ है। आचार्य कुंद कुंद देव द्वारा यह ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में लिखा गया है। इसमें 415 कुल गाथाएं हैं। भाषा प्राकृत है, शैली आध्यात्मिक है। आत्मा का सार का वर्णन बहुत सुंदर तरीके से इसमें दिया गया है। भगवान महावीर की वाणी को आध्यात्मिक रूप से प्रस्तुत किया गया है। गाथा नंबर जो है 15, जिसे आज अपन पढ़ेंगे। जो आत्मा को देखता है वही जिन शासन को जानता है। ये जो गाथा है बहुत महत्वपूर्ण गाथा है। जिन शासन क्या है ये समझ लो। हम क्या जिन शासन समझ रहे हैं और जिन शासन क्या है ये समझ लो। गाथा का पहले अपन उच्चारण करते हैं, फिर इसके अर्थ को समझते हैं। जो पस्सदी अप्पाणाम अबद्ध पुट्ठम अनन्यमविशेषम अपदेश संतमज्झम पस्सदी जिन शासनम सब्बम। जो पस्सदी अप्पाणम अवद्ध पुट्ठम अनन्यमविशेषम अपदेश संतमज्झम पस्सदि जिन शासनम सर्वम। जो आत्मा को देखता है, कैसे देखता है? अबद्ध पुट्ठम, बंध रहित, स्पर्श रहित, अनन्यम, और जो अनन्यत्व देखता है, अन्य रूप नहीं देखता है, अविशेषम, विशेष रूप नहीं देखता है, वह अपनी आत्मा को देखने वाला होता है।
और भी कैसे देखता है? अपदेश संत मध्यम, अपदेश द्रव्यश्रुत, संत मध्यम शांत मध्य भावश्रुत। तो द्रव्यश्रुत और भावश्रुत के मध्य मध्य होता हुआ, अपदेश मतलब द्रव्यश्रुत, शांत मतलब भावश्रुत के मध्य मध्य होता हुआ सर्वम संपूर्ण जिन शासनम, जिन शासन को पश्चदी देखता है। जिन शासन को कौन देखता है? जो अपनी आत्मा को बद्ध रूप नहीं अबद्ध रूप देखता है, बंधा हुआ नहीं देखता है। कर्म से बंधा हुआ है, शरीर से बंधा हुआ है, पर से बंधा हुआ है, ऐसा नहीं देखता है, वस्तु स्वरूप को देखता है। सच बात तो यही हो गई, जिन शासन वही है जो वस्तु स्वरूप को देखता है। और वस्तु स्वरूप क्या है? अबद्ध है। वस्तु का स्वरूप बद्ध रूप से नहीं है, वस्तु का स्वरूप स्पर्श रूप से नहीं है। स्पर्श रूप से मतलब कोई भी एक द्रव्य दूसरे द्रव्य को स्पर्श नहीं करती है। एक द्रव्य में सभी द्रव्य समाई हों, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक आकाश के प्रदेश में छहों द्रव्य होती हैं, वहाँ पर जीव द्रव्य भी है, अजीव द्रव्य भी है, आकाश भी है, धर्म अधर्म काल, सभी द्रव्य उस प्रदेश में हैं। लेकिन सभी उस प्रदेश में होते अन्नोणम पवशंतः, एक दूसरे में प्रवेश करते हुए भी, एक दूसरे में रहते हुए भी वो अपने में हैं। ये वस्तु का स्वरूप है। एक दूसरे के गुण धर्म में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। देखो, आत्मा अनादिकाल से जड़ के सानिध्य में रहा, जड़ के साथ रहा। शरीर जड़ है ना, तो जड़ के साथ रहा, पुद्गल के साथ रहा, लेकिन पुद्गल का एक भी गुण चेतना के अंदर नहीं आ गया, और ना ही उसके साथ रह रह करके अपना कोई एक गुण वहाँ छोड़ के आ गया हो, उसे अचेतन में डाल के आ गया हो, ऐसा भी नहीं है। साथ साथ अनादि से रहते हुए भी एक दूसरे के गुणधर्मों में प्रवेश नहीं किया। द्रव्याश्रह निर्गुणः गुणः, क्या लिखा हुआ है? द्रव्य के आश्रय गुण रहते हैं, गुणों के आश्रय कोई गुण नहीं रहते हैं।
द्रव्याश्रय गुणः गुणः, द्रव्य के आश्रय गुण हैं, लेकिन कोई एक गुण भी दूसरे गुण के आश्रित नहीं है। ज्ञान गुण भी दर्शन गुण के आश्रित नहीं है और पुद्गल के गुण चेतना के गुण के आश्रय नहीं है। गुण भी स्वतंत्र हैं। यद्यपि गुणमय द्रव्य है, द्रव्य जो है वो गुणमय होते हुए भी कोई एक गुण दूसरे गुण में आश्रय नहीं रहता है। एक गुण दूसरे गुण में प्रवेश करे कोई बात नहीं, लेकिन वो उसके आश्रय नहीं होता। द्रव्य के आश्रय समस्त गुण होते, इसलिए द्रव्य का परिणमन समस्त गुणों का परिणमन कहलाता है। द्रव्य जो है परिणामी है, तो परिणामी परिणमन करता है, ठीक है ना। तो कितनी सुंदर बात कह रहे हैं कि जो आत्मा को अबद्ध पुट्ठम, पहले भी बात कही थी, अबद्ध पुट्ठम अनन्यम नीदम अविशेषम असजुतम, ये वाली बात आई थी। तो फिर ये वाली बात कहने की क्या मतलब था? बोले भाई तुम शुद्ध नहीं से ऐसा जानते हो ना? बोले हाँ जानते हैं। बोले यही जिन शासन है, इसलिए हम ये वाली बात कह रहे हैं। बोले तुम द्रव्य सूत्र से जानो या भाव स्रोत से जानो, पर जानना तुम्हें कैसा है? अबद्ध, अस्पर्श, अनन्य और अविशेष, असंयुक्त। इस प्रकार से तुमने अपनी आत्मा को जाना तो द्रव्य सूत्र से या भाव सूत्र के मध्य होता हुआ जाना, वही संपूर्ण जिन शासन है। हम्म? हमने तो आत्मा को कभी पुण्यात्मा कहा है, हमने कभी आत्मा को पापात्मा कहा है। ठीक है, आपका एक अपेक्षा था, कथनचित था, पर यहाँ तो उसका निषेध हो गया, यहाँ पर निषेध हो गया। कौन पुण्यात्मा? तो ये संयुक्त पर्याय हो गई। कौन पापात्मा? ये संयुक्त परिवार हो गई, संयोग जन्म पर्याय हो गई, कर्म जन्म पर्याय हो गई। कर्म के निमित्त से मिला हुआ तेरा ये नाम है। पुण्यात्मा तू क्यों है? पुण्य प्रगतियां तेरे पास हैं और पुण्य प्रगतियों का तू वेदन कर रहा है, पुण्य प्रगतियों को भोग रहा है, पुण्य के कार्य कर रहा है, इसलिए तू पुण्यात्मा है। पाप प्रगतियां तेरे पास हैं, सत्ता में पाप प्रगतियों का उदय चल रहा है, पाप, पाप रूप जो कार्य कर रहा है, इससे तेरी आत्मा पापात्मा कहलाती है। समझ में आया ना? तो पुण्यात्मा और पापात्मा तेरी आत्मा नहीं, संयोग के कारण तेरी आत्मा है। अकेली तेरी आत्मा को पुण्यात्मा पापात्मा तेरे विभाव के कारण कह सकते हैं, ऐसे पुण्य के भाव और पाप के भाव के कारण। लेकिन वो पुण्य पाप के भाव के कारण किससे हुए हैं? कर्म के कारण हुए।
शुद्ध नदी अपने आप अशुद्ध प्रणमन नहीं कर जाएगी, शुद्ध पानी अपने आप में अशुद्ध प्रणमन नहीं कर जाएगा जब तक अशुद्ध का निमित्त नहीं मिलेगा। पुण्य कर्म पाप कर्म के द्रव्य कर्म का उदय ना आए और ऐसे नो कर्म आदि का निमित्त ना मिले तो आत्मा कभी पुण्यात्मा पापात्मा नहीं हो सकती है। तीर्थंकर भी पुण्यात्मा कहलाते हैं। बोले सबसे बड़े पुण्यशाली जीव कौन है? तो बोले कौन है? बोले तीर्थंकर अरहंत परमात्मा जो होते हैं वो सबसे पुण्यशाली जीव होते हैं, जहाँ पर सत इंद्र भी आकर के झुकते हैं। और सत इंद्र झुकने का मतलब है तीन लोक के नाथ। हम्म? तीन लोक के नाथ कहलाते हैं। कितने पुण्यशाली हैं कि तीन लोक के नाथ, जिनके तीन लोक के नाथ हैं, जिनके चरणों में तीन लोक के जीव आकर के झुकते हैं, नमन नमोस्तु करते हैं। तो बोले भैया ये भी ऐसा कहना पुण्यात्मा ये जिन शासन नहीं है। इस गाथा के अनुसार जिन शासन नहीं है, शुद्ध नय के अनुसार जिन शासन नहीं है। अशुद्ध नय से आप बोलो तो कोई दिक्कत नहीं है, ये धर्मात्मा है, ये पुण्यात्मा है, ये पापात्मा है, ये सज्जन है, ये दुर्जन है, ये रागी है, द्वेषी है, ये रागी है, ये वीतरागी, ऐसा आप बोलो, सारी चीज़ बोलो, लेकिन वो आपकी सब अपेक्षाकृत बातें हैं, अपेक्षाकृत बातें हैं। वस्तु स्वरूप में कोई अपेक्षा नहीं है, निरपेक्ष है वो। वस्तु कैसा है? निरपेक्ष है, वो अभेद है, वो अखंड है, शुद्ध है, ऐसा वो आत्मा है। और ऐसी आत्मा को जो जानता है वो जिन शासन को जानता है। सुनो, जैन कौन? इस, इसके अनुसार जैन कौन? जो जिन शासन को मानता है वो जैन है ना। जिन शासन को मानने वाला जैन है। तो जिन शासन को कौन मानता है? जो अपनी आत्मा को इस रूप से देखता है, जो अपनी ध्रुव आत्मा की ओर सम्मुख खड़ा हुआ है, सन्मुख हो गया है, जो ध्रुव आत्मा का आश्रय ले रहा है, जो उसके आश्रय से अपने में सम्यक्त की ओर परिणामों को झुका रहा है, श्रद्धा की ओर परिणाम झुका रहा है, उस ध्रुव के प्रति, उस ज्ञायक के प्रति, उस एकत्व विभक्त आत्मा के प्रति, चाहे वो अपने श्रुत ज्ञान से झुका रहा हो पर झुका रहा है, वर्तमान की निर्मल पर्याय से झुका रहा है पर झुका रहा है, बोले जो उस तरफ खड़ा हुआ है वही जो है जैन है।
सूर्य की ओर जो दृष्टिपात करके खड़ा हुआ है, जो सूर्य के आश्रय में खड़ा हुआ है, ठीक है ना, ऐसे ही जो जिन शासन है वो जिन शासन की ओर खड़ा हुआ है वो कौन है? जैन है। और जिन शासन क्या है? हम्म, टिमटिमाते हुए तारे नहीं है, दमदमाता चमचमाता हुआ सूर है। तेरी आत्मा टिमटिमाती हुई नहीं है, अभी उदित हुई फिर बुझ जाए, अभी किसी के निमित्त से जन्म हुआ और किसी निमित्त से समाप्त हो जाए, ऐसा आत्मा नहीं है। जैसे अन्य मत वाले मानते हैं ना कि पंचतत्व आदि का मिलन हो जाने से चेतना उत्पन्न हो जाती है और वो पंचतत्व जब विलीन हुए तो आत्मा भी विलीन हो जाती है। चारुवाक, चारवाक सुनने में शब्द अच्छे लगते हैं, जिनके वो चारुवाक चारवाक कहलाते हैं। ऐसे चारवाक वाले पुनर्जन्म नहीं मानते। अभी भी चारवाक वाले बहुत हैं, ध्यान रखना। ऐसा भी एक धर्म है जहाँ पर मछली आदि में जीव नहीं मानते। हाँ, नहीं मानते वो, इसलिए खाते हैं वो लोग। बोले जीव थोड़ी इसमें, बोले आत्मा नाम की कोई चीज़ नहीं है, ये वस्तु, ये भी वस्तु है। तो जल खीरा मान करके उसको उस ग्रहण करते हैं संसार में, उसको पूरा संसार अस्सी परसेंट उसको खाता है। बताइए, उसमें जीव ही नहीं मानते। जीव माने तो दया करें, अपने लोगों पर दया करते, अपने परिवार पर दया करते, उस पर दया नहीं करते। वो तो बोलते ये तो अजीब बात है, अजीब है, ऐसा स्वीकार करके मार के खाते हैं। बोले ये जिन शासन नहीं। जिन शासन कह रहा है जो अपनी आत्मा को जाने और उसी प्रकार अन्य आत्माओं के स्वरूप को भी जाने। यदि अपनी आत्मा का स्वरूप जाना तो पर की आत्मा का स्वरूप भी वैसे दिखेगा ना, वैसे झलकेगा। और जब उसकी आत्मा का स्वरूप भी वैसे झलकेगा तो फिर कोई छोटा नहीं होगा, कोई बड़ा नहीं होगा। फिर किसका अपमान और किसका सम्मान, किस पर राग और किस पर द्वेष, समदृष्टि। क्या विचार आ जाएगा? समदृष्टि। जिसकी दृष्टि क्या हो जाएगी? सम हो जाएगी। वो निगोदिया में भी निर्वाण आत्मा देख लेगा। निगोदिया जीव में भी सिद्ध आत्मा उसे दिख जाएगी, क्योंकि वो वस्तु को देख रहा है, ना कि उस वस्तु की पर्याय को देख रहा है। जो पस्सदि अप्पाणम अवद्धपुट्ठम अनन्नमाविशेषम अपदेश संतमज्झम पश्यति जिन शासनम सब्बम। जिन शासन द्रव्य श्रुत ज्ञान जिन शासन है और भाव श्रुत ज्ञान तो अनंत है। द्रव्य श्रुत ज्ञान तो कैसा है? संख्यात है। कैसा है? संख्यात है। शब्दों से है ना, तो संख्यात है।
वो तो ये प्रमाण है, ये प्रमाण है।
हाँ, नहीं, ये प्रमाण तो है, शब्द में लिखित रूप में द्रव्य श्रुत ज्ञान जो है वो संख्यात है और अर्थ से असंख्यात है और भाव से वो अनंत रूप है। ठीक है ना, वो अनंत रूप है। तो ऐसा द्रव्यश्रुत और भाव श्रुत को के मध्य होता हुआ संपूर्ण जिन शासन को जानता है। कहने का मतलब है जो एक शुद्ध आत्मा को जानता है वो संपूर्ण द्रवश्रुत भाव श्रुत को जानता है, और जो संपूर्ण द्रवश्रुत भाव श्रुत को जानता है वही जिन शासन है, वही जिन शासन है। केवली भगवान जिन शासन है, शुद्ध केवली भगवान जिन शासन है। हम तुम कहाँ जिन शासन में लगे हैं? हम्म? तो हम सब जिन शासन को कौन जानेंगे? क्योंकि केवली शुद्ध केवली ने अपनी आत्मा को जाना ना, अबद्ध रूप से, अस्पर्श रूप से, अनन्य रूप से, अविशेष रूप से। तो ऐसी आत्मा को उन्होंने जाना है, तो इसलिए वो द्रव्य श्रुत भाव श्रुत के मध्य होता हुआ संपूर्ण जिन शासन को जान लेता है, जो ऐसी आत्मा को जानता है। हमारी भूल क्या हुई कि हमें हर चीज़ बंधी हुई दिखाई दी, तो जो बंधी हुई दिखाई दी हमने उसको ही स्वीकार कर लिया कि हम ऐसे हैं। अभी भी कितने लोग ऐसे होते हैं जो तो कहते नहीं भैया हम तो हमें हमसे नहीं हो सकता, हमसे तो हम तो क्रोधी हैं, हमसे क्रोध दूर नहीं हो, हम तो मानी हैं, हम तो मायावी हैं, हम तो लोभी हैं, हमसे नहीं छूटेगा, हमसे छल कपट नहीं छूटेगा, हमसे झूठ नहीं छूटेगा, हमसे हिंसा नहीं छूटेगी। तो ये ऐसे कलुषित परिणाम वाले जो जीव हैं वो अपने को अभी भी बंधा हुआ समझ रहे हैं कि हमसे नहीं छूटेगा, जबकि हम इससे बंधे नहीं हैं।
कोई मतलब नहीं है फिर भी।
हाँ, कितने ऐसे लोग हैं जब शरीर छूटने लगता है तो रोते पीटते रहते हैं, जबकि हम शरीर से बंधे नहीं हैं, हम अबद्ध हैं, हम कर्म से भी अबद्ध हैं और नो कर्म जो है उससे भी अबद्ध हैं, बंधे नहीं हैं, बिल्कुल बंधे नहीं हुए, लेकिन हमारे को उसकी महिमा नहीं आती ना। हमें शुद्धता की महिमा आ जाए तो अशुद्धता में होते हुए भी अशुद्ध पे ध्यान नहीं जाएगा।
शुद्ध की महिमा आ जाए तो अशुद्ध में ध्यान नहीं जाएगा, अशुद्ध में रहते हुए भी ध्यान नहीं जाएगा। कमाल की बात है ना। हीरे की अंगूठी हो, बढ़िया पहनी हुई हो, और वो निकल करके नाली में गिर जाए, गंदी नाली में, गटर की नाली में गिर जाए, तो क्या करोगे? उठाओगे नहीं उठाओगे? एक करोड़ की है, उसकी कीमत कितनी है? एक करोड़ रुपए की कीमत है, और कहाँ गिर गई? तुम सूट बूट पहने हुए हो तो उसकी चिंता थोड़ी करोगे, सूट बूट की, टिप टॉप हो उसकी चिंता थोड़ी करोगे। वो कहाँ नाली में पड़ी हुई है, गटर में पड़ी हुई है, गंदगी है, हाथ डालोगे नहीं डालोगे? हाथ अंदर डालोगे, टटोलोगे, ढूंढोगे। मन बड़ा खिन्न है, खेत खिन्न है, आकुल व्याकुल है, जब तक वो प्राप्त नहीं हो रही है, जब तक वो हाथ में नहीं टकरा रही है, तब तक बिल्कुल वो बहुत बेचैन है, कलुषित है। सुनो भैया, जैसे ही वो हाथ में टकराई तो क्या हुआ? खुशी हुई कि नहीं हुई? ऐसे देखा तो पता चल ही जाएगा ना चिन्हों से, अरे अंगूठी मिल गई। अभी हाथ गंदी में डला हुआ है, अंगूठी भी गंदी है, तो उसको अंगूठी गंदी का आनंद नहीं आ रहा है, उसको जो मिलने का था वो आनंद आ रहा है। बस यही तो सम्यक दर्शन है कि सम्यक दर्शन में अभी तो शुद्ध अंगूठी का अनुभव नहीं आ रहा, अपनी शुद्ध आत्मा का अनुभव नहीं आ रहा। आत्मा तो अशुद्ध है ही है, कर्मों के साथ बंधी हुई है, लेकिन उसने शुद्ध का आश्रय लिया कि नहीं मैं अशुद्ध नहीं हूँ। ये वो भी मान रहे हैं अंगूठी उठाने वाला कि भैया मेरी अंगूठी गंदी नहीं है, मेरी अंगूठी जो है अशुद्ध नहीं है, क्योंकि उसे पता है अभी गर्म जल आदि से साफ करेंगे तो क्या हो जाएगी, बिल्कुल साफ हो जाएगी। सम्यक दृष्टि को पता है कि मेरी आत्मा अशुद्ध दशा में रहते हुए भी अशुद्ध नहीं है, क्योंकि अभी हम इसे त्याग तपस्या से धोएंगे, अभी साधना करेंगे, संयम के मार्ग में चलेंगे, तप के मार्ग में चलेंगे, ब्रह्मचर्य के मार्ग में चलेंगे, और इसको बिल्कुल क्या कर देंगे, क्लीन कर देंगे, बिल्कुल साफ कर देंगे। साफ का आनंद तो आएगा ही आएगा, फिल्टर कर देंगे बिल्कुल। साफ का आनंद तो आएगा ही आएगा जो अनुभव में आएगी, लेकिन भैया वो भी आनंद कम नहीं है।
जो प्राप्त हुई है उसका आनंद भी, इसलिए तो कहते हैं जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। जो प्राप्त है, अरे मेरे को देवशास्त्र गुरु प्राप्त हैं वो भी पर्याप्त है। यदि उन्हीं की शुद्ध आत्मा में अपनी आत्मा को देख लोगे तो तुम्हारी आत्मा भी क्या हो जाएगी? शुद्ध हो जाएगी, बुद्ध हो जाएगी। निश्चित है, नियम से है। शुद्ध के साथ रहना पसंद करो। या तो नकली होगा तो बाहर निकल जाएगा, जो असली होना होगा वो वहाँ पर साथ हो जाएगा, टिक जाएगा। कितना आनंद आया उस व्यक्ति को अंगूठी मिलते ही। ऐसे ही हमें भी जो शुद्ध है, अबद्ध है, अपुट है, अनन्य है, अविशेष है, असंयुक्त है, ऐसी जो आत्मा है वो आत्मा प्राप्त हो जाने पर या पश्यति देखता, उस आत्मा को ऐसा देखता है, इस रूप देखता है, तो कह रहे हैं वो द्रव्य शुद्ध भाव शुद्ध के मध्य होता हुआ संपूर्ण सबम जिन शासनम पश्यति,
कोई शासन
संपूर्ण जिन शासन को देखता है। क्या बात हो गई? जम एकम जाणई तम सबम जाणई। जिसने एक को जान लिया है उसने सबको जान लिया है। ये बात यहाँ पर सिद्ध करी। क्या करते हैं मुनिराज लोग? सबको जानने के लिए साधना करते हैं कि एक को जानने के लिए साधना करते हैं? हम्म इतना पढ़ते हैं, इतना लिखते हैं, इतना स्वाध्याय करते हैं, इतना ज्ञान ध्यान में लीन रहते हैं, वो किसको जानने के लिए? पूरे ब्रह्मांड को जानने के लिए? हम्म पूरे ब्रह्मांड को जानने के लिए थोड़ी साधना करते हैं। एक अपनी आत्मा के स्वरूप को जानने के लिए साधना करते हैं, उसका अनुभव लेने के लिए साधना करते हैं। और जब उन्हें एक आत्मा का स्वाद आता है, आने लग जाता है, तो संपूर्ण आत्मा का स्वाद लेना चाहते हैं। एक ही क्षण का स्वाद मिलता है ना, सप्तम में गए थोड़ा सा स्वाद लिया, फिर छठम में आ गए, फिर सप्तम में गए, फिर छठम में आ गए, तो उन्हें वो स्वाद अच्छा लगने लग जाता है कि भाई चाहिए अब तो ऐसा ही चाहिए है। तो ऐसे मुनिराज फिर सातवें से ऊपर उठ जाते हैं।
अप्रमत्त जो दशा है, उस अप्रमत्त में भी अप्रमत्त रूप से, और फिर उस अप्रमत्त में भी और अप्रमत्त, ऐसे बढ़ते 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 संपूर्ण वीतरागता को प्रकट कर लेते हैं। मोहनी कर्म के अभाव जन उन्हें जो है आनंद की प्राप्ति होती, महा आनंद की प्राप्ति होती है। और सच कहा जाए तो वहीं पर जो है अवध, अपुट, अनन्य, अविशेष, असंयुक्त रूप से जो आत्मा का शुद्ध स्वरूप है, वहाँ पर उन्हें अनुभव में आता है। एकाग्र चिंता निरोध ध्यान, ध्यान की परिभाषा आई है ना, एकाग्र चिंता निरोध। एकाग्र, एक को अग्र करो, आगे करो, और समस्त चिंताओं का निरोध करो। चिंता निरोध, जो भी चिंताएँ हैं परद्रव्य संबंधी, उनका निरोध करो और एक को आगे रखो, केंद्र बिंदु एक बनाओ, अपने को बनाओ, तो ध्यान होता है। उसी ध्यान की बात कह रहे हैं। उस ध्यान से जिसने फिर अपने आत्मा को बंध रहित, स्पर्श रहित, अन्न रूप रहित, अन्न संयोग रहित और उसकी पर्यायों से रहित ध्रुव ज्ञायक स्वरूप का अनुभव लेता है, कह रहे हैं वह आत्मा समस्त जिन शासन अर्थात द्रव्य शुद्ध भाव शुद्ध जो ज्ञान है, वो समस्त जिन शासन को जानने वाली, देखने वाली आत्मा हो जाया करती है। और क्या हो सकता है द्रव्य शुद्ध भाव शुद्ध के अलावा? द्रव्य शुद्ध में क्या बचता है? भाव स्रोत में भी क्या बचता है? सारा जितना ज्ञेय पदार्थ है वो समस्त ज्ञेय पदार्थ जो है जानने में आ ही जाता है। तो बोले ऐसा समस्त ज्ञेय पदार्थ जो ज्ञान का विषय बनता है, मेरे निर्मल ज्ञान का विषय बनता, मेरे केवल ज्ञान का विषय बनता है, वो समस्त मुझ में दिखते हैं, अर्थात वह जिन शासन को जानता है। जिन मार्ग मोक्ष मार्ग है, जिन मार्ग जो अपने को जीतता जाए, कर्मों को जीतता जाए, इंद्रियों के विषयों को जीतता जाए, ऐसे जिन मार्ग ही मोक्ष मार्ग है। जिनकी संज्ञा शास्त्रों में दो प्रकार से कही गई है। किसी ने दूसरे गुण स्थान से जो है बारहवें गुण स्थान तक की जिन संज्ञा मानी है, किसी ने चौथे गुण स्थान से जो है बारहवें गुण स्थान की जिन संज्ञा मानी है। ये जिन मार्ग है, ये मोक्ष मार्ग है, और इस मोक्ष मार्ग में जो आगे बढ़ता जाएगा वो अपनी आत्मा को शुद्ध बुद्ध रूप से अनुभव करेगा और जिन शासन को समझेगा, जानेगा। शेष विषय जो है वो कर लिया जाएगा, समय हो चुका है।
जा वाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक धरूं सदा देत हो धोक। हे jinvani भारती तोहे जपो दिन रेन, जो तेरी शरणा धरे सो पावे सुख चैन। सबको बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद।
कार्यक्रम पाठशाला के पुण्यार्जक थे श्री दिगंबर jain mandir, लोधी कॉलोनी, दिल्ली।